हेलो एन असलाम अलेकुम अमीद असों खेरी से हमके मज़े में होंगे आज मैं आप लोगे लिए बहुत इंगेश्मेंट रेट के ऊपर आपकी फॉल्वर्स कैसे बढ़ सकते हैं आपको क्लाबरेशन कैसे मिल सकती है इन सारी चीजों के ऊपर बने रही का वीडियो में और जाए है मेरे विच्छ है हम दो वीडियो टेप्स को सब्सक्राइब करना हमें वीडियो को लाइक करना मत फूलेगा तो जलते हैं वीडियो की तरफ और मैं आपको सबसे पहले पॉइंट्स में बताऊंगी ताके बहुत ज़्यदे डिटेईल डिसकर्शन मत हो जाए और आप लोगों को हर चीज की एक समझ आते हैं तो करना कुछ यूँ है नंबर वान पॉइंट यह कि अपने एक बायो बनानी है जो के एक पूरफाइल होती है पूरफाइल में आपने अपने सारा कोश्य जाल देना है जैसे मैं ब्यूटी की रिलेटेटेट थी मैंने एक नीच सब्सक्राइब की थी तो ब्यूटी रिले जmud और मैंने लिखे है कि जो है मैं एक ब्यूटी ब्लागगर हूँ मैं एक स्किन केर खिना की ब्यूटेट को जो है वहां उसके ऊपर डिज जाती हूं प्लस यह है कि मैं आप मॉमी ब्लॉगर भी हूं दो कि अब मेरी बेटी हो चुकी है तो अब मैं मौमी ब्लॉगर भी हूँ ठीक है मैं जो जो चीजें उसमें आड करती चाहूंगी मैं उसके हिसाब से कॉंटेंट भी डाल सकती है लाइक जैसी यूट्यूबर होता है तो वह यूट्यूब को ऐसे लेता है कि अगर वह ब्लॉगर है तो वह ब्लॉग की चीजें डालता है इसी तरह आपने प्रफाइल अपने ऐसे विना नहीं है प्रफाइल का मतलब यह कि सौर्ट ऑफ सीवी है जिसमें आपने अपना सारी डिडियल्स जानी है लाइक आपने अपना नाम डालना है अपना एमिल एड्रेस डालना है आपकी शहर में रहते हैं वो डालना है प्लस नीच के अकॉर्डिंग डालना है ब्यूटी है टैक जो है वह सारा कुछ यह से डालना है जो कि आपकी प् प्रफीरे ब्रेंड को पता चाहिए , यह सहरा जाए है कि आपने जो इँसा प्रफाय में डाल देना ही अब चलते हैं हम second point की तरफ, आप ने करना कुछ च्छा है कि आपने प्रहड़ को है कि अपने जो भी है कोई need को select कर लें पहले आप beauty के related आप डालें चाहते हैं तो beauty की चीज़ें डालेंगे, अगर अप टेक की चीज़ें डालेंगे, funny डालेंगे, तो funny डालेंगे तो इसलिए है कि आपको एक नीज का जए हूँ स्वख न॓ स्पृष्ट करने इनśया मंदे आपको समझेगी कि वंचे कि पोस्थ डानी है तो नीच का जो है वो बहुत बड़ा रोल है उसको आपको जो है सबसे पहले सेलेक करना है जो थर्ड चीज यह है वो यह है कि आपको ब्राइंड के साथ क्लाइबरेशन के लिए कभी उनको मैसेश नहीं करना है कि अगर आपके 1000 फॉल्वर है तो आपने ब्रैंड को गान्टेक कर लिया है और ब्रैंड को काईग करके कहने थे मुझे पीयर भेज़ने हैं ऐसा कभी नहीं होता कि आपको जो है उसके असल वज़ा यह सबसे इंपॉर्टेंट और मेन यह है कि यह यह पियार वह उन लोगों को भीश है। जो जिनके पास लोग भूब जाद होते हैं सिपने मारंगेज हो इंचे वह इलंगे लूगोः सब्सक्राइप जे नहीं व्राइटि Emperor हो ऐि हो होगा तो आपके जो है वह आप से कॉंटक करेंगे अधर वाय अधर आपके उपार वह पता करना बहुत जादा लाजमी है अगर अगर आप पता है कि आपके कोशिश करें वह उसे को कैलकुलेट करें कितने लोग आपकी पbuild की पथार होता है और उसे इंगेजमेंट में एंक्रीज तो जोड़ी करें क content आप आपको प्रफाइल पर जो भी पोस्ट आप डालें वह पहली कुछ 10-15 पोस्ट बहुत ही कोई अच्छी हो नहीं चाहिए जिसके विज़े से ब्रैंड जाएं और लोग आएं और प्रफाइल आपको हाई पर जाएं और आपको ब्रैंड खुद आपको कॉंटेक्ट करें अधर उसको भी अखसर को हमके इंगेजमेंट रेंट बहुत जड़ा भढ़ा ही है तो जो है ना वह लोग कर लेते हैं वो फ्री परडक्ट आपको भाले वैक पर आपको हाँ य्स haste करना ही है और जो है क्?! प्रफाइल के ऊपर आप उसके रिविव करने चली चली ताके लोग आपसे यह इंस्पायरों के आपको आपको एक परड़क्ट गया मिली है लोग आएंगे उतनी जज़ाद रिवियूंट देती थी और उनकी पिक्टिस लगाती थी जितने ज़दर आपको आपने प्रडॉक्स लगाएंगे रोज पोस्त करेंगे रोज आपकी जो लोग आएंगे उतनी ज़दा engagement rate बढ़ेगी और ब्रैंड आप से collaborate करना पसंद करेंगे आपने कोशिचे करनी है कि आपने पोस्ट करना है regularly अगर regularly करेंगे तो लोग आपकी नीच आपकी profile के पर ज़रूर आएंगे और ब्रैंड आपसे collaborate ज़रूर करेंगे तो आपने गया है कि आपने जो है ना जो भी आप जिस सहाब से पोस्ट करते हैं वीडियो या जो भी आप अपनी पोस्ट लगाते हैं पिक्चर में तो आपना एक ब्रैंड की तरह आएंगे और आपकी जो पोटो या वीडियो लेने क जो बैगरांड है या वो सारा कुछ एक जैसा होना चाहिए ताकि लोग जो है ना जब देखते रहते हैं आपके आदी हो जाते हैं यार यह इसी ब्लॉगर ने लगाया होगा और इसी ने सारा कुछ किया होगा इसके उबर चलते हैं तो इस वशे से आपने consistency रखनी इन ब्र आपको प्राइब्रेट करें और आपको free production है वो serve करें और आपको जो है वो PR मगने की ज़रूर है तनो है हैस्ट्रइकश का ज़रूरी यूज़ करना है हैस्ते के इसंद पूर्टेंट 무슨 कि अपने कंक्रिक मुषि करना है एक refugee में इससरी हैस्ट्राइग यूज़ना है जो इतने उंचे-उंचे हाइस्टेक्स होते हैं तो वह यह ही कि उनमें तो कोई भी नहीं देखेगा आपको ठेक है आपने हाइस्टेक्स वह यूज करने है जो आपके city के according होंगे और उनमें से famous होंगे वह आपने लगाने है और हैस्टेक्स यूज करना बहुत मस्त है उससे इस जो आपने हैस्टेक्स बढर जाएं हैस्टेक्स वह आपको यह कोई कि कि आप आप सब्सक्राइब करेंगे अपने ऑडियंस के अफ़र भाड़ कर दालने शुरू करते हैं क्या ओडियनस के आपने गाड़ी की डाली ए एक गूटिटी की डाली है पहले आप तक्रिवीं दस यह पन्रा पोस्ट हैं डिफरेंट डिफरेंट डालें एक जिसी ना डालें ताकि जो है जो है जो लोग जादा आएंगे ना आपकी प्रोफाइल के उपर उसे पदर लगेगा कि लोग किसमें इंट्रस्टेट हैं तो आप उसके अपनी नीज को चेंज भी कर सकते हैं और फिर जो है जितना उसमें इंट्रस्टेट होंगे तो उतना लोग आपकी प्रोफाइल पर आएंगे और आपकी इंगेजमेंट रेट पड़ेगा और क्लाइबरेशन के चैंसे बहुत जाद हो जाएंगे तो आप एक जैसे चीज के पर एक्सपरिमेंट मत करें और टाइम व जैसे लोग आपकी प्रोफाइल पर आ रहे हैं आपने क्रेयर करना है बेटर कैप्शिंस का मतलब यह होते हैं कि जो भी टाइटल होते हैं उसको आपने कोशिश करना है कि बहुत अच्छा सा और बहुत ज़्यादा एट्रेक्टिव सा जो है ना वह आपने सेंटेंस डानने जिसके वज़े से लोग आएं और साथ में जो है ना वह आप यह भी लिखें कि if you like it then please follow my profile add डालके अपना handle डालें ठीक है उससे भी जो है लोग बहुत ज़्यादा जो है connected रहते हैं और इस वज़़े से जो है लोग आपकी profile पे आते हैं और आपको follow करते हैं तो जतने ज़ जो है वो आपने क्या करना है जब लोग कमेंट करेंगे ना आपने जीचे लिखे है thank you for your feedback यह कुछ भी जो भी वो आपसे पूछ रहे हैं आप उसका जवाब जरूर देना है अगर आप engagement शो करेंगे आप उनके साथ उनके comments को reply करेंगे यह like करेंगे तो लोग आपकी साथ बहुत जली connected हो जाते हैं और खुश होते हैं कि आपने उनको reply किया है so वो आपकी profile पर stay करते हैं और इसे जो आपकी engagement rate का भढ़ना बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाता है और जो है ना companies को देखती है कि यार इनकी engagement rate कितनी अच्छे comments कितनी अच्छे है likes कितनी अच्छे है और लोग इनसे बाते करना पसंद करें it means कि हमारी selling की जो property है ना जो हमारी selling हम चाते है वो ज्यादा होगी तो I hope यह point up को जो है वो confirm होगा कि आपने जो है उनके साथ बात जरूर करनी interactions हो जरूर करना है तो आपकी profile high rate पे चली जाएगी कि आपने जो है यह नहीं करना कि जि इंगेजमेंट कभी भी नहीं बढ़ती है आपने कोजिश करनी है कि आपने जो है जिससे मेरा beauty का था तो मैंने और beauty के pages पे जाके उनकी post को like करती थी comment करती थी और वो जब देखते थे तो वह फॉरान से follow back भी दे देते थे थे फॉरान से like comment भी कर देते थे तो इस वाज़ में ऐसे ही हुआ था कि मुझे सबसे पहले लेज का PR मिला था और इतने box में 20 प्यार उसमें लेज के package थे तो वह जो है उस टाइम मेरे जो followers थे वह जब 1.5K थे और इसे जादा नहीं थे लेकिन उस टाइम भी मुझे जो है वह एक PR मिल चुका था तो उसकी वज़े यही थ करती थी अपने नीच के साब से और वो लोग भी ऐसे करते थे और उसकी वज़े से मेरा engagement rate बहुत दहाए हो गया था और कमनी मुझे कुछ कुछ करती थी for PR क्या क्या है कि आपने पोस्ट करने है रेगुलर्ली एक दो तीन चार पांच है जितनी पोस्ट करना चाहते करें ल जो पसंद आ रहा था वो मैं लगाई चाहरी थी साथ स्टोरी पर लगाई चाहरी थी तो उसे जो है ना मेरा engagement rate बहुत अच्छा हो रहा था और मुझे जो है वो उसकी वज़ेसे भी PR रेसीव हो रहे थे क्योंकि ये कि डिफरेंट डिफरेंट लोगों आ रहे थे ना डिफ करती थी और मेरी जो ऐसे engagement rate हाई हो जाती थी और मुझे PR रेसीव होते थे सिरफ प्यारी कि आपने कभी भी जो है ना अगर आपको सबसे फ़ले शुरू में आपको फॉलो इतने जादा नहीं है और ब्रैंड कह रहा है कि हम आपको फ्री प्रडॉक्स भेज रहे हैं और को कभी भी यह नहीं कहना कि उन्हें चार्ज करते हूं जब तक आपके 10K फॉलोर्स नहीं हो जाते तब तक तो बिल्कुल भी नहीं तो कोशिश यह करें कि आपने उनसे पैसों के डिबांड करेंगे तो आपको फ्री प्रडॉक्स भी चला जाएगा और वो जो कमनी कहेगी कि यार यह तो देखो कि कैसे हम फ्री प्रडॉक्स भीज जाते हैं उनको पैसों को पढ़गी है तो उससे बहुत बुरा इंप्रेशन पढ़ते हैं और इंगेजमेंट रेट भी जीरो हो जाते हैं आपने प्यार के लिए आपने पैसों के लिए सबसे पहले नहीं करना है प अपने लाइक्स और अपने कमेंट्स को जो है ना वह इंगेजमेंट रेट करके वह आपने लोग जो इंगेजमेंट रेट करना है उनको इमेल करना है उनको सारा बताना है कि यह मेरा हैंडल है यह मेरा जो है इमेल एड्रेस है यह मेरा जो है वह इंस्टार्राम का एड्रे प्लस यह जो है वह मेरे इतने followers हैं इंगेजमेंट इतना जाद है तो वह आपसे जो है अगर इंट्रस्टेट होंगे आपको कमेंट करेंगे डारेक्ट मैसेज अकसर यह होती है नहीं देखती है तो आप डी मोटिवेट हो जाते हैं तो आप कुछिछ करें कि अगर आप इस को collaboration के लिए जाए रहे हैं तो आप उनको direct email करें ताके email देखें जो है वह आपसे वह contact करेंगे अगर इंट्रस्टेट होंगे और आपको पियाइज जरूर रसीब होगा mostly ऐसा होता था कि मुझे जब मैं micro influencer थी थी कि जो बहुत चोटा होता है तो वो 2K तक थी तो मैं क्या करती थी कि मुझे फॉन फॉन से campaign का बता नहीं लगता था कि कौन कौन से campaign चल रही है किसमें participate करना है तो मैं यह करती थी कि जो अपने follow vloggers होते थे ना जो जैसे जो मेरी niche के होते थे मैं उनके profile देखती रहती थी उनके stories पर देखती रहती थी कि क्या चल रहा है और यह है वो और उनसे information भी ले ले लेती थी कि यारी कौन से campaign है कौन सा group है यारी किसमें आड करना है तो वो सारी information में मिल जाती थी और उसकी वजह से मैं campaign में आड हो चाती थी और मुझे PR मिल जाते थे तो आज की मेरी वीडियो थी है उमीद है कि आपको बहुत ज़दा helpful रहोगी अगर कोई comment है या कोई भी मसला है वो आप नीचे लिख सकते हैं अपनों बहुत सारा ख्याल रखेगा और मेरे इंस्टागरम को ज़रूर फॉलो करेगा और अगर कोई help की ज़रूरत है तो यह जो direct message करेगा I will respond it और अब तो बहुत सारा ख्याल रखेगा मेरी profile को जो है मेरे YouTube चैनल को subscribe करना मत भूले का तब तक के लिए अलाहापेस